Hello friends, welcome back to my channel. मैं सरिता और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि इस Lockdown में आप अपने फेस को क्लीन अप कैसे कर सकते हैं, यानी कि आप अपने फेस पर वैक्स कैसे कर सकते हैं। क्योंकि जब हम देख रहे हैं कि Lockdown काफ़ी लॉन्ग चल रहा है तो इस बीच में आपके फेस पर काफ़ी सारे हेयर्स आ जाते हैं, यानी कि थ्रेडिंग जो है वो भी नहीं बनवा पा रहे हैं, फोरहेड, UperLips आप कुछ भी नहीं करवा पा रहे हैं। तो आप घर पर किस तरह से आसान तरीके से फोरहेड, UperLips और थ्रेडिंग आप किस तरह से कर सकते हैं, इस वीडियो में दिखाया गया है। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप अपने फोरहेड को किस तरह से क्लीन अप कर सकते हैं। ये देखिए, फर्स्ट है कि आप स्टिक की हेल्प से लेकर के वैक्स को आप आराम से कर सकते हैं, चाहे तो आप फिंगर से भी कर सकते हैं। फिंगर से करने का एक फ़ायदा ये होता है कि आप अपने वैक्स को फील कर पाएंगे कि वो कितनी हॉट और कितनी ठंडी है, क्योंकि थोड़ी सी जब हम वैक्स रिका वैक्स करते हैं तो वो थोड़ी थिक हो तो ज़्यादा बेटर है, आसानी से रिमूव हो जाती है। पतली होगी तो वो ज़्यादा निकल नहीं पाई है आराम से। तो आप थोड़ी सी थिक रखें और फिंगर से करेंगे तो आपको ये महसूस रहेगा कि आपकी स्किन पर ज़्यादा तेज़ वैक्स ना लगे, क्योंकि ज़्यादा तेज़ गर्म वैक्स लगाने से स्किन पर दाग भी पड़ जाता है कई बार। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि ज़्यादा गर्म वैक्स ना हो और फिंगर से करने की कोशिश करें, क्योंकि जब आप एक बार फिंगर से करेंगे तो आप ये स्टिक से करना बिल्कुल भूल जाएंगे। यहाँ पर मैं आपको थोड़े से रिका वैक्स के फ़ायदे बता देती हूँ। रिका वैक्स फेस के लिए बहुत ही अच्छी वैक्स होती है, क्योंकि इसको ऑयल वैक्स भी बोलते हैं। तो फेस पर बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं आने देती और बहुत ही अच्छी होती है। और थोड़ा सा जब नॉर्मल हम वैक्स वैक्स के थ्रू या थ्रेडिंग के थ्रू हम लोग अपने फोरहेड या UperLips कराते हैं तो हमें पेन ज़्यादा होता है। अगर आप रिका वैक्स से कराएंगे तो उसमें पेन जो होता है वो दूसरे मेथड के थ्रू कम, मेथड के अकॉर्डिंग कम होता है। तो इसमें ये बेनिफिट होता है कि आपको पेन कम होता है रिका वैक्स के थ्रू, और स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। ये सभी स्किन के लिए, All skin types के लिए होती है।
यहाँ पर मैं आपको थोड़े से रिका वैक्स के बेनिफिट्स बता देती हूँ। रिका वैक्स को ब्राज़ीलियन और इटालियन वैक्स के नाम से भी जाना जाता है। कई लोग नॉर्मल भाषा में इसको ऑयल वैक्स के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि एक ऑयल वैक्स फार्मूला है। तो स्किन के लिए हार्श नहीं होता, बहुत ही सॉफ्ट होता है और आपकी स्किन में ड्राइनेस बिल्कुल नहीं आने देता। नो स्ट्रिप्स वैक्स फार्मूला भी इसको कहते हैं, क्योंकि इसमें स्ट्रिप्स की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप चाहें तो जैसे कि वैक्स के साथ जो वुडन स्टिक आती है उसकी हेल्प से भी कर सकते हैं। मैं मोस्टली फिंगर्स की हेल्प से करती हूँ, क्योंकि बहुत ही अच्छा रहता है फिंगर की हेल्प से करना। यहाँ पर मैंने आपको अभी फोरहेड, यहाँ पर अभी आपको UperLips करके दिखा रही हूँ। बहुत ही स्मूथ होता है और रिका वैक्स एक पेनलेस फार्मूला भी कहलाता है, क्योंकि नॉर्मल और वैक्स के थ्रू या थ्रेडिंग में जब आप करा थ्रेडिंग के थ्रू जब आप वैक्स अपने हेयर्स रिमूव कराते हैं तो बहुत ही ज़्यादा पेन होता है। इसमें इतना पेन नहीं होता, थोड़ा सा लिटरली माइनर सा पेन होता है, हल्का सा, वो भी अब जब कंटिन्यू कराएंगे तो वो भी आपको फील बिल्कुल नहीं हो पाएगा। तो बहुत ही देख रहे हैं आप इजी तरीके से मैं यहाँ पर आपसे कर रही हूँ। एक बार जब आप वैक्स करते हैं तो आपके फिंगर में पेस्ट होती चली जाती है, तो आपके स्किन फिंगर को भी इतना फील गर्म नहीं हो गर्म नहीं लग पाता कि आपकी फिंगर भी बहुत गर्म है।
रिका वैक्स नॉर्मल वैक्स के अकॉर्डिंग थोड़ी सी कॉस्टली पड़ती है जब हम इसको कराने जाते हैं या फिर हम इसको परचेस भी करते हैं तो 800 हंड्रेड एम एल का समथिंग कुछ पैक है ये। तो ये मेरे को वैसे प्राइस इसका 900 समथिंग कुछ है, लेकिन मैंने इसको आ, सेल से लिया था तो ये मेरे को 800 850 समथिंग का कुछ पड़ा था। तो मुझे काफ़ी टाइम हो गया इसको लिए हुए। मैं अपना फेस का अपने आप ही घर पर ही कर लेती हूँ, तो बहुत ही अच्छा है। जब आप इसको करेंगे तो और वैक्स या फिर थ्रेडिंग कराना आप बिल्कुल भूल जाएंगे। यहाँ देखिए आप रिका वैक्स की हेल्प से इस तरह से पूरे फेस पर भी कर सकते हैं। यहाँ से देखिए मैंने नोज़ के पास से किया है, तो इस तरह से आप अपने ब्लैक हेड्स को भी रिमूव कर सकते हैं रिका वैक्स के थ्रू। बहुत ही अच्छी वैक्स है और सेंसिटिव स्किन के लिए बहुत ही अच्छी है, क्योंकि जब सेंसिटिव सेंसिटिव स्किन वाले जब कभी अपने फेस पर वैक्स कराते हैं तो उन्हें कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है, रेडनेस, इचीनेस या फिर कई सारी एलर्जी भी फेस पर हो जाती हैं, क्योंकि सेंसिटिव स्किन वालों को बिल्कुल भी कोई और वैक्स या फिर थ्रेडिंग भी नहीं सूट करती, क्योंकि जब हम थ्रेडिंग भी कराते हैं तो कई बार हमें कट भी लग जाता है। तो उस सब चीज़ को ये हटाता है आपके सामने से, इन सब समस्याओं को आपके सामने से हटाता है। और बहुत ही अच्छी वैक्स है ना, तो आपको कोई कटने की झंझट ना पार्लर जाने की झंझट, और इस Lockdown में तो बहुत ही अच्छा एक बेहतरीन ऑप्शन है आपके लिए। इस तरह से पूरे फेस पे भी कर सकते हैं। और इसी तरह से जब आपके थ्रेडिंग थ्रेडिंग की बात आती है कि थ्रेडिंग किस तरह से करें, इस तरह से जब आपके एक्स्ट्राज आते हैं तो इसी तरह से आप अपनी थ्रेडिंग को भी हल्का सा फिंगर टिप पर लेकर के एक एक दो दो हेयर जो भी होता है उसको निकाल करके कंटिन्यू बनाए रख सकते हैं अपनी थ्रेडिंग को भी। ये देखिए जब रिका वैक्स हम जहाँ पर पतली रह जाती है तो हमारे स्किन पर पेस्ट हो जाती है। आप इसको नेल्स या फिंगर की तरफ से, फिंगर की हेल्प से बिल्कुल भी स्क्रैच ना करें, क्योंकि बहुत ही टाइट होती है। जब आप इसको निकालेंगे तो आसानी से नहीं निकलती। तो आप क्या करें, थोड़ा सा कोई भी ऑयल आप लेकर के या कोई भी क्रीम कुछ ऐसा लेकर के उससे हल्की सी मसाज करें। ऑयल लेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ये ऑयल वैक्स होती है तो ऑयल से आराम से रिमूव हो जाती है। इसी तरह से मैंने पूरे अपने फेस पर वैक्स कर लिया है। इसी तरह से ये यहाँ पर लगा के पाँच मिनट छोड़ दे, उसके बाद अपने आप ही सॉफ्ट हो जाती है। इसी तरह से टाइट रहता है जब ये स्किन पर रह जाता है छोटा छोटा, तो कोई भी ऑयल लेकर के आप इसको इसी तरह से रिमूव करें और Lockdown में अपने फेस को बहुत ही अच्छे से चमका सकते हैं। बिल्कुल देखिए अब बिल्कुल क्लीन हो गया है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़
मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और SUBSCRIBE करें मेरे चैनल को।